फ्रेंड्स, ये आप लोग देख सकते हैं, ये एक रेल इंजन है, डीजल लोकोमोटिव इसको बोला जाता है, डीजल लोकोमोटिव है और ये एक रेल इंजन है। उसका आप ये दो देख सकते हैं, दो ड्राइवर सीट से दो ड्राइवर कंपार्टमेंट है। उसके अंदर आप देख सकते हैं ये एक डिस्प्ले है, ये ड्राइवर अपना नॉर्म्स देखने के लिए इसमें आपको डिस्प्ले है, जिससे वो पता लगेगा किसमें कितना प्रेशर है, क्या है, कुछ नहीं है। इसमें पहले तो आप देखिए इसमें डेट लिखा है, टाइम लिखा है, हालांकि ये टाइम अभी सेट नहीं है लेकिन टाइम लिखा है और गाड़ी का नंबर लिखा है। उसके बाद आप सीधा देखेंगे बैटरी एमीटर लिखा है, कितना एमीटर में बैटरी चार्ज हो रहा है, और LM लिखा है। LM का मतलब होता है लोड मीटर। गाड़ी जब ट्रैक्शन मोटर से गाड़ी जब कोई लोड को खींचता है तभी कितना उसका एम्पियर शो करना चाहिए वो उसमें लोड मीटर में शो करता है। अभी आइडियल में लिखा आ रहा है, ये देख रहे हैं आइडियल में लिखा आ रहा है। जब फॉरवर्ड या रिवर्स किया जाएगा तब रिवर्स या फॉरवर्ड का सिंबल आएगा। अभी आप ये देख रहे हैं एक तो बार दिख रहा है जिसमें ये आप देख रहे हैं एक तो बार दिख रहा है जिसमें 0 आपका शो कर रहा है और आपका एक तो में नीचे में दिख रहा है 0 to 2000 month, वो भी आपका लोड मीटर का ही इंडेक्स है, उसमें भी आपको लोड मीटर पता चल जाएगा। उसके बाद आप सीधा आ जाइए, स्पीडोमीटर है ये, इसमें स्पीड आपको कैलकुलेशन करके दिखाता है गाड़ी कितना स्पीड में चल रहा है। फिर इधर आ जाइए, इधर MR लिखा है। पहले तो गाड़ी के ऊपर किलोमीटर लिखा हुआ है, कितना किलोमीटर गाड़ी रनिंग हो गया है। उसके बाद MR लिखा है, MR होता है मेन रिजर्वर टैंक, उसमें कितना प्रेशर अभी है वो दिखा रहा है। फिर BP हो गया, BP हो गया आपका ब्रेक पाइप प्रेशर हो गया। ये गाड़ी और रेल इंजन और उसके साथ जो वैगन कनेक्ट होगा उसके लिए ये इस्तेमाल होता है। फिर आ गया BC आ गया, BC हो गया ब्रेक सिलेंडर, उसका प्रेशर आपका शो कर रहा है 3.4 kg पर मीटर सेंटीमीटर स्क्वायर है। फिर आप देख सकते हैं उसमें AG fail लिखा है, सैंड लिखा है, ऑटो फ्लैशर लिखा है, CB of लिखा है, व्हील स्लिप लिखा है, स्पेयर लिखा है, फिर एयर फ्लो लिखा है, फिर पावर ऑफ लिखा है, फिर ग्राउंड लिखा है। ये सब अलग अलग इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स के लिए अलग अलग सिंबल्स है। फिर आप देख सकते हैं इसमें भी वही फ्यूल ऑयल प्रेशर कितना है, ल्यूब ऑयल प्रेशर कितना है। ये FOPR लिखा है, ये फ्यूल ऑयल प्रेशर होता है। ये LOPR लिखा है, ये ल्यूब ऑयल प्रेशर होता है। ये BAPR लिखा है, ये आपका ब्रेक एयर प्रेशर लिखा रहता है। ये BATV लिखा हुआ है, बैटरी वोल्टेज लिखा रहता है। फिर ये इंजन RPM हो गया, फिर VCD counter हो गया, फिर आपका EW temperature, engine water temperature, LO temperature, lube oil temperature, ENG temperature, engine temperature, फिर FOL लिखा है। ये उसका पूरा डिस्प्ले होता है जो जिसके मदद से आपका ड्राइवर उसको पता चलेगा कि गाड़ी में कैसा क्या काम हो रहा है, क्या कहीं पर फॉल्ट है कि कुछ नहीं है, उसको यहाँ से सब कुछ पता चल जाएगा।
मैं डीजल इंजन का बहुत सारा Shorts वीडियो आपको मेरे चैनल में छोड़ता हूँ, आप चाहे तो उधर जाके भी देख सकते हैं। और इसका भी आगे चल के मैं बहुत सारा Shorts वीडियो छोड़ूंगा, आप चाहे तो उधर जाके देख सकते हैं।